गुड मॉर्निंग बच्चों, गुड मॉर्निंग। मैं हूं Prof. Hare Ram Sinha from University of Delhi. बच्चों, आज के इस क्लास में मैं आप लोगों के साथ utility and the marginal rate of substitution बिल्कुल बेसिक से एडवांस लेवल तक डिस्कस करने जा रहा हूं। तो बच्चों चलिए चलते हैं स्क्रीन पे, लेकिन उसके पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। बच्चों एक और इंफॉर्मेशन आपके लिए बच्चों, NTA UGC NET/JRF Economics-June 2024 के लिए मेरा पेड कोर्स है जिसे आप गोल्ड 2 के नाम से जानते हैं। गोल्ड 2 इस कोर्स को, इस बैच को मैंने इस तरीके से डिजाइन किया है कि आप चाहें तो पहली बार में आपका जेआरएफ क्वालिफाई हो सकता है, क्योंकि इसमें मैंने आप लोगों को वीडियो लेक्चर जितनी बार चाहें उतनी बार आप देख सकते हैं। उसके अलावा पीडीएफ नोट्स, प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन, मॉक टेस्ट, ये सब कुछ बिल्कुल परफेक्ट एंड बिल्कुल सिस्टम से आपको दिया गया है। तो बच्चों फिर देर किस बात की, यदि आपने भी सपना देखा है कि जेआरएफ इकोनॉमिक्स क्वालिफाई करके यूनिवर्सिटीज एंड कॉलेजेस में आपको प्रोफेसर बनना है या फिर रिसर्च करना है, तो फिर देर मत कीजिए, आज ही आप Eco Pathshala का ऐप डाउनलोड करें और लग जाइए अपने सपनों को साकार करने में। ज्वाइन करने के लिए Eco Pathshala का ऐप जैसे ही डाउनलोड करेंगे कोर्सेज का ऑप्शन आएगा, कोर्सेज में जाकर के वहां से आप डायरेक्टली ज्वाइन हो सकते हैं। या फिर यदि आपको किसी तरह का कोई इशू आ रहा है तो आप मुझे इस नंबर पे nine nine one zero five six nine double two seven पे मुझे आप डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं बच्चों। चलिए बच्चों अब चलते हैं इस, तो बच्चों हम लोग स्क्रीन पे आ चुके हैं और सबसे पहले मैं आप लोगों को यूटिलिटी बताता हूं कि यूटिलिटी क्या होता है और फिर उससे MRS का क्या रिलेशनशिप है। बीच में एक और टॉपिक आएगा इंडिफरेंस का, वो भी मैं आपको बताऊंगा। देखिए प्लीज, सबसे पहले तो आप यूटिलिटी समझें कि यूटिलिटी होता क्या है बच्चों। यूटिलिटी कुछ नहीं है, basically it's a power of a good to satisfy human need. और आप कह सकते हैं कि it is the power of a combination of goods that satisfy human need. I repeat again, it is the power, it is the power of a good, power of combination of goods, combination of goods that satisfy, that satisfy human need. समझ में आ रहा बच्चों कि किसी भी कमोडिटी का या फिर ग्रुप ऑफ कमोडिटीज का वह पावर जिससे ह्यूमन बीइंग की नीड को सेटिस्फाई किया जाता है उसे आप यूटिलिटी कहते हैं। फॉर एग्जांपल देख लीजिए, मान लीजिए इस पेन से मैं लिख रहा हूं, ये पेन हमारी कौन सी नीड सेटिस्फाई कर रहा है? ये पेन हमारी राइटिंग नीड को सेटिस्फाई कर रहा है, कर रहा है ना बच्चों? तो इस पेन से हमें यूटिलिटी मिलती है। लैपटॉप से मैं पढ़ा रहा हूं, लैपटॉप हमारी कौन सी नीड सेटिस्फाई कर रहा है? हमारी ऑनलाइन जाने की नीड को सेटिस्फाई कर रहा है। ये लाइट आप रिम लाइट देख रहे हैं, ये कौन सी नीड को सेटिस्फाई कर रहा है? हमारे चेहरे पे फोकस आ रहा है, ये वाली नीड को सेटिस्फाई कर रहा है। आप रोटी खाते हैं, आपकी भूख को मिटाता है। आप जब दाल खाते हैं, आप कुछ भी, मतलब जो भी कमोडिटी आप यूज करते हैं, जो भी कमोडिटी आप यूज करते हैं वो आपके नीड को सेटिस्फाई करता है। इसका मतलब उस कमोडिटी से आपको यूटिलिटी मिलती है। क्लियर है बच्चों? यानी power of a good to satisfy human need, उसे आप क्या कहते हैं? उसे आप कहते हैं यूटिलिटी। तो इस बात को आप हमेशा ध्यान रखिएगा, utility, power of a good to satisfy human need, और power of the combination of good. यदि एक से ज्यादा कमोडिटी मिलकर के आपके नीड को सेटिस्फाई करते हैं तब आप उसे, उसे भी आप यूटिलिटी ही कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप एक और एग्जाम्पल देख सकते हैं, आपका पेट्रोल एंड कार मिलकर के आपकी ट्रेवलिंग नीड को सेटिस्फाई करता है ना। तो इस तरीके से आप वो कमोडिटी या फिर combination of commodity that satisfy human need is known as utility. Clear है? अब एक और चीज देखिए, आपको, आप लोग चूंकि आप इकोनॉमिक्स पढ़े हुए हैं, नहीं भी पढ़े हैं तब भी देख लीजिए, एक इंडिफरेंस कर्व का कंसेप्ट आता है। पता है बच्चों आप लोगों को कि इंडिफरेंस कर्व आप किसे कहते हैं? पता है बच्चों? इंडिफरेंस कर्व, इंडिफरेंस कर्व किसे कहते हैं बच्चों? इसको आप इंडिफरेंस कर्व देखिए प्लीज, इंडिफरेंस कर्व ये क्या होता है बच्चों, पता है आप लोगों को? यदि पता है तो आप मुझे बताएं। इंडिफरेंस कर्व एक ऐसा कर्व है, एक ऐसा लाइन है जिसके हर पॉइंट पे यूटिलिटी कांस्टेंट होती है with a different combination of two commodities.
I repeat again, this is the curve that आप at every point on that curve, या आप सिस्टमेटिक ढंग से यदि आप इसको डिफाइन करें तो it is the locus of all point that satisfy, sorry, it is the locus of all point that represent the what same level of utility at different point with a different combination of two commodities. एक ऐसी लाइन जिसपे यूटिलिटी बराबर रहता है with a different combination of two goods. यहां पे मैं आपको दिखा दूं please. It is the locus of all point. It is the locus of all point that represent that represent the same level, represent same level of utility with different combination, with different combination of two commodity, है ना बच्चों? ये समझ में आया? इंडिफरेंस कर्व आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं। It is the locus of all point that represent the same level of utility with a different combination of two goods. अब इसको एक डायग्राम से मैं आपको दिखाया था, प्लीज देखिए, प्लीज यहाँ पे डायग्राम देखिए। मान लेते हैं ये आपका पॉजिटिव क्वाड्रेंट है बच्चों, ये आपका पॉजिटिव क्वाड्रेंट है जिसे यहाँ पे आप एक्स एक कमोडिटी लेते हैं और यहाँ पे एक वाई कमोडिटी लेते हैं बच्चों। इस बात को जानते हैं? चाय आ गया तो चाय पी लेते हैं। और ये देखिए, ये इसको आप इंडिफरेंस कर्व कहते हैं बच्चों। ये देखिए, यानी इसको IC with the same level of utility, मतलब ये कि चाहे ये इतना वाई के अमाउंट एंड इतना एक्स के अमाउंट यूज करें और ये वाला कॉम्बिनेशन ए यूज करें, आपकी यूटिलिटी सेम है। या फिर इतना एक्स की अमाउंट और थोड़ा कम वाई के अमाउंट यूज करें, और ये कॉम्बिनेशन इसे बी कह लीजिए, चाहे वो एक कॉम्बिनेशन यूज करे या फिर वो बी वाला कॉम्बिनेशन यूज करे, दोनों ही कॉम्बिनेशन में यूटिलिटी यू बार के बराबर है। यानी इंडिफरेंस कर्व के हर पॉइंट पे यूटिलिटी बराबर रहती है। इनडिफरेंस मतलब कोई डिफरेंस नहीं है, डिफरेंस का अपोजिट है इंडिफरेंस, यानी हर पॉइंट पे यूटिलिटी बराबर होती है बच्चों, हर पॉइंट पे यूटिलिटी बराबर। अब हम आते हैं कहां पे, कहां पे आते हैं बच्चों? एमआरएस पे। मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन क्या होता है? हम्म, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन पे आ जाइए आप। तो यहां पे एक चीज आप देखें, ध्यान दीजिए बच्चों, आ, रुक जाइए, पहले मैं इसको नहीं बनाता हूं। यह देखिए, आप देख रहे हैं बच्चों, मान लीजिए कि आप एक यूनिट एक्स को बढ़ाने के लिए कितना वाई सेक्रीफाइस कर रहे हैं, एक यूनिट एक्स को बढ़ाने के लिए कितना वाई सेक्रीफाइस कर रहे हैं, यही होता है मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन। यहां पे मैं आपको लिखना चाहता हूं बच्चों, सबसे पहले मैं आप लोगों को, जैसे मैंने यहां पे सबसे पहले बिल्कुल बेसिक से यूटिलिटी समझा दिया, फिर आपको इंडिफरेंस कर्व समझा दिया, और फिर अब आपको मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन समझाने जा रहा हूं, और फिर आएंगे टेक्निकल लेवल पे कि अलग-अलग यूटिलिटी फंक्शंस होते हैं और उस फंक्शन से different level of different marginal rate of substitution कैसे डिराइव किया जाता है, कैसे निकाला जाता है। आपके एग्जाम में उस टॉपिक से किस किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। चलिए बच्चों, ये देखिए मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन, देखिए M R S X and Y, यानी marginal rate of substitution between X and Y. तो यहां पे बड़ा सिंपल सा होता है बच्चों, it is the rate at which one good is substituted for one additional unit of other. हम्म, एक ऐसा रेट जिस पे एक यूनिट एडिशनल कमोडिटी के लिए दूसरा कितना सेक्रीफाइस किया जा सकता है, उसे आप क्या कहते हैं? उसे आप कहते हैं मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन। इसको मैं लिख देता हूं, it is the rate at which it is the rate at which at which The amount of good is amount of good is sacrifice, आप इसको इस तरीके से कह सकते हैं, amount of good is sacrifice, amount of good is sacrifice, sacrificed for one additional, one additional unit of other commodity. देख रहे हैं बच्चों, it is the rate at which amount of a good is satisfied, a sacrifice for one additional unit of other commodity. यानी एक यूनिट एडिशनल एक्स के लिए आप कितना वाई सेक्रीफाइस करने को तैयार हैं। समझ में आया बच्चों आप लोगों को? एक एडिशनल यूनिट ऑफ एक्स के लिए आप कितना वाई को या हाँ वाई को सेक्रीफाइस करने को आप तैयार हैं, उसे आप कहते हैं क्या? उसे आप कहते हैं मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन। एक एक्स के लिए कितना वाई देने को तैयार है, बेसिकली एक रेट है, एक्सचेंज है। हम्म, अब हम थोड़े आगे बढ़ते हैं। हमारा जो मेन पॉइंट है utility एंड MRS. तो बच्चों आप लोग यदि अंडरग्रेड में इकोनॉमिक्स पढ़ी है, मास्टर्स में भी पढ़ी होगी यदि आपने इकोनॉमिक्स पढ़ी है तो, है ना, तो उसमें utility function एक कंसेप्ट होता है। क्या होता है बच्चों utility function? चलिए मैं इस नेक्स्ट पेज पे चल रहा हूं। utility function एक कंसेप्ट होता है बच्चों, देखिए, it is the functional relationship between utility derived and the goods consumed. पता है आप लोगों को? हम्म, utility function देखिए प्लीज थोड़ा सा ध्यान से बच्चों, utility function, function it is the functional relationship between, it is the functional relationship between utility derived and it is the functional relationship Relationship between utility derive, utility derive and goods consume, है ना बच्चों, गुड्स कंज्यूम, ठीक है। utility function क्या होता है? मतलब कि आपको यूटिलिटी एंड गुड्स के कंजम्पशन में जो रिलेशनशिप होता है उसे आप utility function कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? रिलेशनशिप या functional relationship between utility derive and the goods consume. हम्म, और आप इसको इस तरीके से लिखते हैं। किस तरीके से लिखते हैं बच्चों? देखिए, U is the function of x and y. Clear है बच्चों? ये तो बहुत बार आप लोगों ने देखा हो, और ये कई तरह के हो सकते हैं। जो भी आप फंक्शन ढूंढे, जिस फॉर्मेट में ढूंढे उस फॉर्मेट में हो सकता है। जैसे मैं आपको बताता हूं, ये देखिए पहला फॉर्मेट इसका देखिए, u is equals to x into y, ठीक है बच्चों। दूसरा format, u is equals to x पे पावर 0.5, y पे पावर 0.5। दूसरा फॉर्मेट, तीसरा फॉर्मेट, u equals to alpha x plus beta y। Next format हो सकता है u equals to min of alpha x and the beta y, है ना बच्चों। ये बहुत सारे फंक्शंस हो सकते हैं, जितना फंक्शन आप चाहें उतना फंक्शन यहां पे हो सकता है। जितना फंक्शन चाहें आप उतना फंक्शन आपसे बन सकता है। अब बात यह आती है कि इन फंक्शन से आप MRS कैसे ढूंढ सकते हैं, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन आप कैसे ढूंढ सकते हैं। तो मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन का जो फॉर्मूला होता है ना बच्चों, ये देखिए बड़ा ही सिंपल सा, marginal rate of substitution between x and y is equals to M U X by M U Y.
ये होता है मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन का फॉर्मूला। अब देखिए बच्चों, हमने अपने पेड कोर्स में ये फॉर्मूला आया कहां से, ये भी हमने डिराइव करके सिखाया आपको। हालांकि यहां पे संभव नहीं है कि पूरा का पूरा मैं डेरिवेशन करूं, क्योंकि मेजर फोकस हमारा है MRS पे, ठीक है ना, MRS के फॉर्मूले पे नहीं, उसके डेरिवेशन पे नहीं। आप देखिए अब एक एक करके हम ले रहे हैं। मान लीजिए कि आपने ये वाला फंक्शन लिया, ये देखिए ये वाला फंक्शन आपने लिया, ठीक है बच्चों, ये वाला फंक्शन लिया। अब इसका MRS क्या होगा, देखिए प्लीज, पहला पॉइंट हम ले रहे हैं u equals to x into y। अब आप इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं एम यू एक्स निकालने के लिए, आपको पता है m u x is equals to equals to, बोलिए बच्चों, du with respect to dx, partial differentiation करते हैं x के टर्म्स में। तो कितना आएगा बच्चों, देखिए प्लीज कितना आएगा। इसको आप x के टर्म्स में डिफरेंशिएट करेंगे तो यहाँ पे y बच जाएगा, सो यहाँ पे y आ गया, ठीक है बच्चों। सिमिलरली एम यू वाई करेंगे आप तो du with respect to dy करेंगे तो फिर यहाँ पे क्या बचेगा, x बच जाएगा बच्चों, x बच जाएगा। अब आप इसको फॉर्मूले में सब्स्टिट्यूट कर दीजिए। So M R S equals to क्या होगा, M R S X Y is equals to Y by X हो जाएगा, हो जाएगा बच्चों। तो देखा आपने बच्चों, इससे आप MRS निकाल सकते हैं। सिमिलरली और भी एक ले लीजिए, यहाँ पे इसको ले लिए बच्चों, यहाँ पे देखिए प्लीज, u दूसरा ले लीजिए, u इक्वल्स टू x पे पावर 0.5, y पे पावर 0.5, ठीक है। अब आप इसको डिफरेंशिएट करें बच्चों, डिफरेंशिएट करेंगे ना, सो इसको आप करेंगे du with respect to dx करेंगे आप, तो क्या बचेगा यहाँ पे, पॉइंट पहले आएगा 0.5, x पे पावर माइनस 0.5, y पे पावर 0.5, ठीक है बच्चों। और इसको आप क्या कहेंगे, इसको आप कहते हैं M U X. Similarly d u with respect to d y करेंगे तो क्या आएगा, 0.5 y पे power minus zero point five into x पे पावर 0.5, और ये क्या आया बच्चों, ये आया एम यू वाई, ठीक है। तो एम आर एस कैसे निकलेगा, आप यहां पे निकालिए, M R S X Y is equals to, देखिए 0.5 एक्स पे power minus zero point five into Y पे power 0.5 divided by divide by 0.5 Y पे power minus zero point five X पे पावर 0.5, है ना बच्चों। आप देखिए इसको कैंसिल आउट कर दीजिए, कलर दूसरे ले लेते हैं। देखिए प्लीज 0.5 कट गया, 0.5 यहां से कट गया। अभी देखिए x का जो पावर है माइनस में है, तो यदि उसको डिनोमिनेटर में ले आएंगे तो पावर वो पॉजिटिव में हो जाएगा, और इसका जो y का जो पावर है वो भी निगेटिव में है तो वो न्यूमरेटर में जाएगा तब पॉजिटिव हो जाएगा। तो यानी यहां देख सकते हैं बच्चों कि M R S X Y is equals to, ये देखिए y पे पावर 0.5 और जो नीचे वाला y पे पावर माइनस पॉइंट फाइव ऊपर जाएगा इंटू y पे पावर 0.5 डिवाइडेड बाय ये जो ऊपर वाला जो पावर है वो नीचे आएगा, तो x पे पावर 0.5 पॉजिटिव हो गया और एक ऑलरेडी है यहाँ पे x power 0.5। अब देखिए यदि बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाते हैं, तो M R S X Y is equals to Y by X. देखा आप लोगों ने बच्चों, देखा पहले वाला और दूसरा दोनों एक ही है, है ना, दोनों एक ही है बच्चों। अब हम थोड़े और आगे बढ़ेंगे बच्चों, और हमने इसमें तीसरा देखना है। तीसरे के केस में क्या होता है कि उस केस में एमआरएस क्या होगा, ठीक है बच्चों। चलिए तीसरा हमारा है u is equals to alpha x plus beta y, ठीक है बच्चों। इसको हमें नेक्स्ट पेज पे चलना पड़ेगा।
U equals to, U equals to alpha x plus beta y, ठीक है। MRS आपको पता है, x y is equals to M U x by M U Y, और आप इसको डिफ्रेंशिएट जब करेंगे इसको x के टर्म्स में, यानी du with respect to dx करेंगे तो फिर आपके पास आएगा अल्फा, क्योंकि ये जीरो हो जाएगा, and du with respect to जब dy करेंगे तो फिर ये आ जाएगा बीटा। यानी यदि इसको, ये क्या है mu x, ये क्या है mu y, so that is MRS between x and y is equals to mux, that is alpha, है ना बच्चों, और ओवर बीटा। ये है कांस्टेंट, MRS यहां पे कांस्टेंट है। कांस्टेंट का मतलब ये है कि it is not affected by either x और y, it is not affected by either x और y। आपको याद होगा बच्चों कि जब पॉजिटिव, जब ये प्लस वाला केस होता है यूटिलिटी में, तो इंडिफरेंस का बिल्कुल स्ट्रेट लाइन बनता है, एक इंडिफरेंस का बिल्कुल स्ट्रेट लाइन बनता है, याद है? तो हर पॉइंट पे ये देखिए, हर पॉइंट पे सेम अमाउंट से आप सेक्रीफाइस करते हैं। Every additional unit of x के लिए same amount of y sacrifice किया जाता है। Every additional unit of x के लिए सेम अमाउंट ऑफ वाई को सेक्रीफाइस किया जाता है। पता है बच्चों आप लोगों को? नहीं। अब एक तीसरा, या फिर आप उसको नेक्स्ट था जो, उसको आपके पास utility is equals to min of alpha x and beta y, यही था ना बच्चों, u is equals to min of alpha x and the beta y। Clear है बच्चों? इसको देखिए, इसका कैसे निकलेगा। वैसे यदि आपने माइक्रो इकोनॉमिक्स वेरिएंट पढ़ी है तो ये तो चीजें आपको आती होगी, नहीं पढ़ी है खास करके स्टेट यूनिवर्सिटी के बच्चे क्योंकि नहीं पढ़ते हैं, उनके लिए देखिए मिन का मतलब क्या होता है। मिन का मतलब होता है कि ये जो utility function जो है, आ, ये वाली पर्टिकुलर यूटिलिटी आपको तभी मिलेगी जब आप एक पर्टिकुलर फिक्स्ड प्रोपोर्शन में वो कमोडिटी को यूज करेंगे। थोड़ा सा ज्यादा हो गया, मैं फिर से इसको थोड़ा और तोड़ता हूं। कहने का मतलब जितना utility यू बार के बराबर यूटिलिटी आपको तभी मिलेगा जब एक्स एंड वाई को आप अल्फा एंड बीटा के प्रोपोर्शन में यूज करेंगे। फॉर एग्जाम्पल आप देख लीजिए, आ, ये इसको आप परफेक्ट कंप्लीमेंट वाला केस कहते हैं, left shoes and right shoes. मान लेते हैं कि left shoes equals to one and the right shoes equals to one, तब तो आपको एक पर्टिकुलर लेवल ऑफ यूटिलिटी आपको मिलती है, मिलती है ना बच्चों। व्हाट इफ, ध्यान दीजिए, what if, what if left shoes equals to one and the right shoes is equals to two, क्या कोई यूटिलिटी में चेंज आएगा? बिल्कुल चेंज नहीं आएगा, यूटिलिटी में कोई चेंज नहीं आएगा। मुझे आपको अच्छी तरीके से बताया। तो यानी हम्म, ये जो utility function है इसे आप, इसमें एक्स एंड वाई जो होता है वो परफेक्ट कंप्लीमेंट होते हैं बच्चों। क्या होते हैं बच्चों? परफेक्ट कंप्लीमेंट होते हैं। यहां पे एक्स एंड वाई यानी U equals to min of alpha x and beta y वाले केस में x and y, x and y are perfect complement, perfect complement, perfect complement. और इस केस में आप देखिए किस तरीके से आपका, आ, वो निकलता है। यहां पे कोई मैथमेटिक्स कुछ नहीं यूज होगा। आप जानते हैं कि परफेक्ट कंप्लीमेंट के केस में यूटिलिटी जो होता है, इंडिफरेंस कर्व जो होता है, एल शेप होता है, पता ना बच्चों। ये देखिए एल शेप, क्यों, क्यों ध्यान से देखिए इसको, क्यों मैं कह रहा हूं। मान लीजिए कि इतना एक लेफ्ट शूज और एक ही राइट शूज है ना बच्चों, X naught and Y naught, तो फिर आपको एक पर्टिकुलर लेवल ऑफ यूटिलिटी मिल रहा है। मान लीजिए कि आप राइट शूज बढ़ा दिए, एक दो तीन चार पांच कर दिया, यूटिलिटी में कोई फर्क पड़ेगा? बिल्कुल नहीं पड़ेगा। एक ही लेफ्ट शूज है आपके पास, राइट शूज चार हो गए, तो एक लेफ्ट शूज के साथ चार राइट शूज नहीं पहन सकते हैं। एक लेफ्ट शूज के साथ एक ही एक ही राइट शूज पहन सकते हैं। यदि आपने एक लेफ्ट शूज बढ़ाया तो यूटिलिटी को बढ़ाना चाहते हैं तो दूसरा लेफ्ट शूज भी आपको बढ़ाना पड़ेगा, तो उस केस में आपकी यूटिलिटी फिर ऐसे बढ़ जाएगी, इंडिफरेंस का ऊपर चला जाएगा, है ना बच्चों। तो इंडिफरेंस का बढ़ जाएगा, राइटवर्ड शिफ्ट हो जाएगा। और इस केस में आप देख सकते हैं, आपको पता है बच्चों कि आपको पता है कि मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन जो होता है बच्चों वो क्या होता है, M U X by M U Y होता है ना। यहां पे देखिए एक्स वाले केस में मान लीजिए कि वाई को कांस्टेंट रखा जाए, when y is constant and x increases, there is no change in utility. पता है ना बच्चों, there is no change in utility means, means MUX equals to 0, है ना बच्चों, MUX equal to 0। तो इस पॉइंट पे MUX तो 0 है ही, ये देखिए, so MRS between X and Y at, ये देखिए इसको पॉइंट ए मान ले जाए, A equals to 0 at B, at B क्या होगा बच्चों, बता सकते हैं आप लोग? मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन जो है आ, या फिर मार्जिनल यूटिलिटी यहां पे जीरो है, तो M U X by M U Y is equals to zero बटा M U Y is equals to zero. Clear है? जीरो है, मतलब ए पॉइंट पे भी जीरो है और बी पॉइंट पे भी जीरो है, यहां भी जीरो है। अब थोड़ा सी पॉइंट पे देख लिया जाए बच्चों, सी पॉइंट पे अब देखिए वाई की एक्स की अमाउंट कांस्टेंट कर दिया जाए, यहां पे मैं इसको लेना चाहता हूं बच्चों, यहां पे जगह नहीं होगी, ठीक है ना, यहां पे ले लीजिए, यहां पे when x is constant, यहां पे y कांस्टेंट था ना बच्चों, when x is constant and y increases, ठीक है, m u y equals to zero, यानी एम यू एक्स बटा m u y, m u y क्या है यहां पे, जीरो है बच्चों। एम यू वाई क्या है बच्चों, जीरो है, जीरो यानी m u x by zero is equals to infinity. तो ध्यान सुनिए बच्चों, पॉइंट ए पे जीरो है M R S, point B पे भी जीरो है एम आर एस, लेकिन पॉइंट सी पे जो एम आर एस है वो इंफिनिटी है। यानी एम आर एस जो है इस केस में एम आर एस वैरी करता है कहां से लेकर के बच्चों, जीरो से लेकर के इनफाइनाइट तक वैरी करता है। क्लियर है बच्चों? यानी एक ऐसा utility function है जिसमें एम आर एस जीरो से लेकर के इनफाइनाइट तक वैरी करता है। बच्चों अब हमें आ, समय इजाजत नहीं देता है कि हम आगे बढ़ें, तो बच्चों इस क्लास में इतना ही। यदि अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना और अपने दोस्तों में इसको शेयर जरूर करना बच्चों। और यदि चैनल पे आप नए हैं तो सेक्रीफाइस ओ भी कर देना आप लोग उसको, सब्सक्राइब भी कर देना। ठीक है बच्चों, चलिए थैंक यू बच्चों, थैंक यू।